हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा special Valentine's Day special sweet recipe. ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा और मुझे बताना कमेंट करके कि आपको कैसा लगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर ब्लैक वाले grapes लिए हैं, तो आपको काले अंगूर ही लेना है। और यहाँ पर मैं सबसे पहले क्या करूँगी, सारे अंगूर को गुच्छों से इस तरीके से निकाल करके और सारे अंगूर को अच्छे तरीके से धो लूँगी। तो आपको अच्छे से वॉश करना है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगी, इसे फिर एक प्लेट में निकाल करके रख लूँगी। तो अब आपको इतना ही करना है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए मिक्सर जार की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार लिया है और सारे अंगूर को आपको उसमें ऐड करना है। और साथ ही यहाँ पर ऐड करूँगी तीन छोटे चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, आपको साथ में ही ऐड करना है। और ऐड करने के बाद अच्छा सा फाइन पेस्ट रेडी करना है। तो ये देखिए पेस्ट भी रेडी है। साथ ही यहाँ पर कुछ ऐड करूँगी ड्राई फ्रूट जैसे किशमिश वगैरह। तो यहाँ पर मैंने ऐड किया किशमिश। साथ ही यहाँ पर दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करना है। तो चलिए मैं ऐड कर लेती हूँ। इसके साथ आपको ऐड करना है काजू और बादाम। तो यहाँ पर इसे भी ऐड कर लेती हूँ। और यहाँ पर पिस्ता, आपके पास जो ड्राई फ्रूट्स है या आप जो पसंद करते हैं आप वही ऐड करें। और साथ ही यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक बड़े चम्मच हनी। हनी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस रेसिपी में, तो इसको स्किप नहीं करना है आपको। इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद आपको मिक्सर को थोड़ा चलाना है ताकि जो ड्राई फ्रूट्स हमने डाले हैं वो थोड़े दरदरे रहे, क्योंकि उससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग आता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें सबसे पहले आपको ऐड करना है घी। घी ऐड करने के बाद जो हमने पेस्ट बना करके रेडी किया है आपको सारा ऐड कर देना है। तो चलिए मैं आपको फाइनली बता देती हूँ, क्योंकि मैंने बताया नहीं आपको कि मैं क्या बना रही हूँ। तो मैं आज की रेसिपी में बना रही हूँ बहुत ही ज़्यादा healthy, amazing and tasty recipe जो आपने कभी नहीं खाया होगा आज तक, काले angur ki barfi. तो इस वैलेंटाइन डे में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही ज़्यादा khatta mitha barfi बन करके तैयार होता है। बहुत सिंपल है इस रेसिपी को बनाना, बस आपको सारे चीज़ को अच्छा सा पेस्ट रेडी करना है और फिर इसे पैन में इस तरीके से भूनते रहना है। तो चलिए अब बारी आती है शुगर ऐड करने की। तो आपको यहाँ पर चीनी अपने हिसाब से ऐड करना है। अगर आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा करें और कम खाना पसंद करते हैं तो कम करें। और साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड किया है एक बड़े चम्मच Milk Powder. और अब बारी आती है दूध की, तो यहाँ पर मैं दो कटोरी भर भर के दूध ऐड करूँगी इसे बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए। तो आप कब इसे ट्राई कर रहे हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि अगर आपको एक बार इस रेसिपी का चस्का लग गया ना तो इसे आप बार-बार बना करके खाएंगे। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ज़्यादा अमेजिंग रेसिपी है और साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी एंड टेस्टी है। तो ज़रूर ट्राई करना, बस थोड़ा पैसेंस रखना है इसे बनाने में। आपको मीडियम फ्लेम पर इसे भूनते रहना है, आपको हाई फ्लेम नहीं करना है वरना टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो आपको तब तक भूनना है जब तक ये थोड़ी ड्राई कंसिस्टेंसी की नहीं हो जाती है। जब ये परफेक्ट ड्राई कंसिस्टेंसी की हो जाएगी तो ये परफेक्ट रेडी हो जाता है। वैसे तो हम लोग हर एक चीज़ में कहीं ना कहीं एक ही स्वीट की रेसिपी बनाते रहते हैं, तो अगर आप भी बोर हो गए हो मेरी तरह तो इस वैलेंटाइन डे में कुछ नया हो जाए। तो यहाँ पर रेडी हो चुका है हमारा मिक्सर। तो चलिए उसे ठंडा होने के लिए और barfi का शेप देने के लिए आप उसे किसी भी थाली में ऐड कर ले, या फिर अगर आपके पास इस तरीके का कोई कार्टून है तो आप उसमें ऐड कर ले और फिर उसे अच्छे से स्प्रेड कर दे। और थोड़ा रेस्ट भी तो देना है ताकि प्रॉपर ठंडा होके वो सेट हो जाए। तो आपको यहाँ पर ज़्यादा रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा ठंडा हो जाए ये कट करने के लिए रेडी हो जाता है। तो लीजिए हमारा फाइनली कपल के लिए sweet recipe बन करके तैयार है। और अब सिंपल है जो हम लोग हमेशा करते हैं, barfi का शेप देना। तो हम लोग सब जानते हैं कि बस आपको नाइफ से कट करना है barfi का शेप देने के लिए, तो आपको वही करना है। तो अगर आपको भी ये मेरी यूनिक रेसिपी पसंद आई तो हमारे साथ जुड़ जाइए ऐसे और नए-नए और मज़ेदार रेसिपी के लिए, क्योंकि अभी तो हमने शुरुआत की है, आपको ऐसे नई रेसिपी देखने को हमेशा मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.